Welcome to lecture three of day ten. ये DAY 10 का थर्ड वीडियो लेक्चर है। इसमें हमारा फोर्थ क्वेश्चन क्या है, इसमें बोल रहा है कि इंटीग्रल ये दे रखा है, यहाँ से यहाँ तक एक इंटीग्रल दे रखा है, ठीक है, यहाँ तक इंटीग्रल दे रखा है, और ये किसके इक्वल है, e to the power sec x f x plus c के इक्वल है। तो क्या बोल रहा है, then the possible choice of f x, f x का पॉसिबल चॉइस क्या है, मतलब कि एफ एक्स फंक्शन किसके इक्वल है, क्या करेंगे। इस ऑप्शन में हमें चेक करना होगा कि एफ एक्स का वैल्यू क्या है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या गिवन है, ई पे पावर सेक एक्स और यहाँ पे क्या है, sec x into tan x f x plus क्या है, sec x into tan x, सब प्लस का है तो इसको यहाँ पे लिखा हुआ है sec x tan x d x। ये इंटीग्रल किसके इक्वल है, e to the power sec x f x plus c के इक्वल है। तो क्या बोला है, then the possible choice of f x. तो एक बात ये बताओ कि जो एफ एक्स है ये हमारा इंटीग्रांड के अंदर है, इस इंटीग्रल के अंदर है, और यहाँ तो बाहर है। तो हमारे दिमाग में क्या आएगा कि एफ एक्स का वैल्यू कैसे निकालेंगे। एफ एक्स का वैल्यू निकालने के लिए अगर हम लोग दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर दें तो जो लेफ्ट हैंड साइड का इंटीग्रल है ये गायब हो जाएगा, और यहाँ पे फिर हमें इसे डिफ्रेंशिएट करना होगा, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो हमारे पास क्या मिलेगा, ई पे पावर सेक एक्स और यहाँ पे क्या आ जाएगा, sec x into tan x, और यहाँ क्या हो जाएगा एफ एक्स, ये हो जाएगा sec x into tan x plus secant square x. ये तो लेफ्ट हैंड साइड में आ गया। अब राइट हैंड साइड में क्या होगा, इसमें लगेगा प्रोडक्ट रूल। पहले e to the power sec x को सेक एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, फिर सेक एक्स को एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे। तो क्या होगा, ई पे पावर सेक एक्स और यहाँ क्या होगा, sec x into tan x. F x को छोड़ दिया, दूसरे केस में e to the power sec x को छोड़ देंगे, एफ एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये एफ डैश एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो e to the power sec x है, यहाँ e to the power sec x है, इसको तो सबसे पहले कैंसिल करेंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, sec x into tan x f x plus क्या आ जाएगा, sec x plus into tan x plus sec square x और यहाँ क्या आएगा? Sec x into tan x और ये एफ़ एक्स भी आएगा और प्लस ई ई तो ख़त्म एफ़ डैश एक्स आ जाएगा। उसके बाद हमें क्या दिख रहा है कि ये जो sec x tan x f x है, ये दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा। तो हमें एफ़ डैश एक्स का डायरेक्ट वैल्यू मिल गया। क्या मिल गया f dash x f dash x हमें मिल गया sec x into tan x plus secant square x ये मिल गया ना? बट हमें क्या करना है? हमें तो एफ़ एक्स चाहिए। तो एफ़ एक्स निकालने के लिए आप क्या करेंगे? फिर देखेंगे ये एफ़ डैश एक्स है, दोनों साइड इंटीग्रेट कर देंगे। F dash x d x तो ये तो हमारा एफ़ एक्स आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ क्या हो जाएगा? Sec x into tan x plus sec square x d x इससे क्या करेंगे? सेक एक्स कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ क्या बचेगा? Sec x plus tan x. अब इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे? यही आएगा ना, ये जो इंटीग्रल आएगा, ये एफ़ ऑफ़ एक्स आएगा। ये जो इंटीग्रल आएगा तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, इसको टी मान लेंगे। Sec x plus tan x को टी मान लो। इसको टी मानो डिफ्रेंशिएट करो तो ये क्या हो जाएगा? Sec x into tan x sec x into tan x और टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? सेकेंट स्क्वायर एक्स और डी एक्स हो जाएगा किसके इक्वल हो जाएगा? डी टी के। सेक एक्स कॉमन ले लो तो सेक एक्स कॉमन लोगे तो यहाँ पे क्या आएगा ये? Sec x plus tan x d x d t तो यहाँ से हमें एफ़ एक्स क्या मिला? ये जो पूरा लिखा हुआ ना, ये पूरा, ये तो खुद ही हमारा डी टी है तो ये हो जाएगा डी टी इसका मतलब टी प्लस सी और टी हमने किसे बोला है? Sec x plus tan x को बोला है प्लस सी अब सी क्या हो सकता है? सी तो कोई भी रियल नंबर हो सकता है। मतलब sec x plus tan x plus real number देख लेते ऑप्शन में। ये तो है नहीं, ये तो कैंसिल हो जाएगा। ये भी कैंसिल हो जाएगा, ये भी, ये एक्स टेन एक्स है, ये हमारा बी आ जाएगा। सी तो कोई भी रियल नंबर हो सकता है। तो सी का वैल्यू क्या लिया इसने? वन अपॉइंट टू तो यहाँ से हमें क्या पता चला? This implies that B is the correct option B क्या हो गया हमारा? करेक्ट ऑप्शन हो गया।
ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव देख लो। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहा है कि इंटीग्रल सॉल्व करो। अब इस टाइप का इंटीग्रल देख के तुम्हें लगता होगा यार इतना साइन कॉस इतना बड़ा पावर बहुत टफ होगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। साइन कॉस में ज़्यादा पावर है ना, साफ साफ दिख रहा है कि इन दोनों से कॉमन क्या आ जाएगा, cos cube x, sorry sine square x common आ जाएगा, और यहाँ से और यहाँ से कॉमन क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर एक्स। तो हमारा आई क्या दे रखा है, ये तो हो गया हमारा sine square x into cos square x, ऐसे हो गया। और इसके इन दोनों टर्म से, इससे इन दोनों टर्म से तुम कॉमन क्या ले लो, साइन स्क्वायर एक्स कॉमन ले लो। तो क्या मिलेगा हमें, साइन क्यूब एक्स ब्रैकेट में क्या बचेगा, प्लस कॉस क्यूब एक्स, ऐसे बच जाएगा। इससे और इससे क्या कॉमन ले लो, कॉस स्क्वायर एक्स। तो यहाँ फिर क्या बचेगा, sine cube x plus cos cube x का ये होल स्क्वायर भी है, डी एक्स भी है, ठीक है। क्या होगा ये, sine square x cos square x. बच्चे इसको और इसको कॉमन लोगे तो क्या होगा, sine square x plus cos square x होगा, वो तो वन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, sine cube x plus cos cube x का होल स्क्वायर। अब क्या करें, अब क्वेश्चन आता है कि अब क्या करें। तो अब अगर मैं यहाँ से इस ब्रैकेट में कॉस क्यूब एक्स कॉमन लेता हूँ, देखो लाइन ऑफ थिंकिंग क्या है, अगर इससे कॉस क्यूब एक्स कॉमन लेता हूँ इस ब्रैकेट के अंदर, तो कॉस क्यूब एक्स आके यहाँ पे क्या बन जाएगा, कॉस सिक्स एक्स बन जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, ये तो टेन क्यूब एक्स बन जाएगा ब्रैकेट के अंदर, और ये जो कॉस सिक्स एक्स है इस कॉस स्क्वायर एक्स से कैंसिल होके क्या बन जाएगा, यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, cos to the power four x बन जाएगा। ये जो फिर cos to the power four x होगा उसमें से एक कॉस स्क्वायर एक्स इसको देंगे, साइन स्क्वायर एक्स को देंगे, तो क्या बन जाएगा, टेन स्क्वायर एक्स। एक जो कॉस स्क्वायर एक्स ऊपर आके क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स। तो ऑन द होल ये जो पूरा इंटीग्रांड है ये टेन और सेक में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब ये काम कर जाएगा, तो यही करेंगे हम लोग। इसका मतलब क्या करेंगे हम लोग, इसमें से ना इसको रहने दिया, sine square x cos square x रहने दिया, इस ब्रैकेट के अंदर चलो मैं एक स्टेप लेके दिखा देता हूँ, कॉस क्यूब एक्स हमने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या बचेगा, tan cube x प्लस का वन और ये होल स्क्वायर डी एक्स ऐसे बचेगा। तो आई क्या हो जाएगा हमारा? Sine square x cos square x upon cos पे पावर सिक्स एक्स और यहाँ पे क्या बचा? Tan x tan cube x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स अब ये कॉस स्क्वायर एक्स इससे कैंसिल होगा तो क्या मिलेगा? Cos to the power four x एक cos square four x sine square x को दे दिया तो ये क्या बन जाएगा? टेन स्क्वायर एक्स और एक one upon cos square x हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स और यहाँ पे क्या आ जाएगा? One plus tan cube x whole square d x. अब ये तो पूरा सेक और टेन में कन्वर्ट हो गया, क्या करेंगे? सिंपल सी बात है कि यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि टेन एक्स को टी मान लेंगे। टेन एक्स को टी मानेंगे तो ये तो बन जाएगा टी स्क्वायर और ये sec square d x d t बन जाएगा, देख लो। और ये कुछ इस टाइप का भी दिख रहा है। अब जैसे कुछ बच्चे बोलेंगे कि टेन एक्स को टी मानने से अच्छा one plus tan cube x को टी मान ले तो ठीक है, उससे भी सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट यहाँ पे वन प्लस टेन एक्स को अगर टी मानेंगे ना तो one plus t whole square मतलब one plus tan x whole square जैसा कुछ दिख रहा है यहाँ पे, ऐसा मतलब one plus tan cube one सब जगह दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि तुम यहाँ पे ना टेन एक्स को टी मानो, टेन एक्स को टी मानो तो यहाँ से क्या होगा, टेन एक्स का derivative secant square x d x क्या हो जाएगा हमारा, डी टी हो जाएगा। और टेन एक्स को टी माना है तो आई क्या हो जाएगा, t square d t upon one plus t square, t cube का होल स्क्वायर, ऐसा हो जाएगा। कुछ गड़बड़ आ रहा है ना, नहीं नहीं, टेन एक्स को टी मानने से काम नहीं चलेगा, गलत गलत बोल रहा हूँ, इससे नहीं होगा। टेन क्यूब एक्स को टी मानो, टेन एक्स को टी मानने से काम नहीं चलेगा, टेन क्यूब एक्स को टी लो, ठीक है। तभी तो यहाँ पे ऑप्शन में दिख रहा है ना टेन क्यूब एक्स टी आ रहा है यहाँ पे, one plus tan cube x नहीं, टेन क्यूब एक्स को टी मानो, टेन क्यूब एक्स को टी मानो तो ये क्या हो जाएगा, थ्री टेन स्क्वायर एक्स कर दिया, टेन एक्स का derivative secant square x d x हमारा क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। तो आई क्या हो जाएगा, वन अपॉन थ्री, और यहाँ से चलो लिख देते हैं थ्री टेन स्क्वायर एक्स और secant square x d x क्या हो जाएगा ये हमारा, और टेन क्यूब एक्स को हमने टी माना है तो वन प्लस टी का होल स्क्वायर, ये तो हमारा डी टी में कन्वर्ट हो गया। तो आई का वैल्यू क्या हो गया, one upon three d t upon one plus t का होल स्क्वायर, तो ये हो गया वन अपॉन थ्री, ये तो हो गया ना वन प्लस टी पे power minus two d t, तो ये हो गया वन बाई थ्री और one plus t minus two plus one upon minus two plus one, तो हो जाएगा minus one upon three into one upon t पे पावर वन अपॉन टी, और टी किसे हमने माना है, minus one upon three, t किसे माना है, one plus tan cube x, minus one upon three आ रहा है ना, तो ये ऑप्शन हो गया, B is the correct option. अब ऐसा है कि तुम लोगों का जो INDEFINITE INTEGRAL है वो कंप्लीट है, और जैसा मैंने बोला कि increasing decreasing function maxima minima उसके वीडियो लेक्चर में सेंड करूंगा, ठीक है। INDEFINITE कंप्लीट है, नेक्स्ट वीडियो जो होगा हमारा डेफिनेट का होगा। INDEFINITE में मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, जितना क्वेश्चंस करवाया उसे कर लो, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो थ्योरी बताया उसे समझ लो, और जो भी डाउट होगा डाउट पूछ लिया करो, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट करेंगे, बीच में मैं ना तुम लोग को मैक्सिमम मिनिमम और इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग इसके वीडियो लेक्चर बीच में सेंड कर दूंगा, ठीक है। INDEFINITE हमारा कंप्लीट है, ओके।